हाई मैं हूँ मोहित आप देख रहे हैं टेक्निकल वर्ट तो दोस्तो आज फाइनली मोटो जी सेवन्टी टू फोन को इंडिया में लॉंच कर दिया गया है ये एकी वेरिगंट हुमें इंडिया में लॉंच हुआ है ये 612 के साथ आता है वहीं दोस्तो मैं प्रास के बारे में बात करूँ तो इस फोन का प्रास रखा गया है इंडिया में 19,000 रुपे लेकिन दोस्तो फ़र्श्ट सेल में आप लोग इस फोन को बाई करते हो तो ये फोन आप सभी को मिल सकता है मातर 16,000 रुपे में मतलब कि दोस्तो first sale में आप सभी को इस phone में 3000 रुपे का कैसे off मिलेगा अगर आप लोग अपना old phone को exchange करते हो इस phone के साथ तो आप सभी को 3000 रुपे का extra off मिलने वाला है मतलब दोस्तो exchange offer लगा कि इस phone को आप लोग first sale में buy कर पाओगे मातर 3000 रुपे में लेकिन दोस्तो इस phone में हम सभी को एक big problem देखने को मिलती है और क्या आप सभी को इस phone को buy करना चाहिए या फिर buy नहीं करना चाहिए मैं आप सभी को सारी जानकारियां देने वाला हूँ इस वीडियो में तो दोस्तो अगर आप सभी को पूरी जानकारी चाहिए कि आप सभी को इस phone को buy करना चाहिए या फिर buy नहीं करना चाहिए तो दोस्तो आप सभी को यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है इस वीडियो को लाश्टे तक ज़रूर देखना है और दोस्तो जिससे भी अभी तक मेरा टेलिग्राम चैनल को जॉइन नहीं किया है तो आप लोग जाके जॉइन कर सकते हो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा है अगर आप लोग मेरा टेलिग्राम चैनल को जॉइन करते हो तो वहाँ पर मैं आप सभी को सेल के रिलेटेड यूटूब से भी पहले अपडेटे देता रहता हूँ तो आए दोस्तों आज की इस वीडियो का मुझा आपर स्टार्ट करते हैं देखिए सबते पहले मैं बात कर लेता हूँ इस फोन का बिल्ड और डिजाइन के बारे में ये फोन प्लास्टिक बैक और ये फोन प्लास्टिक फ्रेम के साथ आता है वहीं दोस्तों मैं वेट के बारे में बात करूँ तो इस फोन का वेट निकल के आता है मातर 170 ग्रम जिसको भी एक लाइट वेट फोन चाहिए मतलब की जिसको एक हलका फोन चाहिए तो मेरे विचार से आप लोग इस फोन को बाई कर सकते हो लेकिन याद रखना कि ये फोन प्लास्टिक बैक के साथ आता है इसका बैक सैड में हम सभी को कोई भी गलास देखने को नहीं मिलता है और डिजाइन के बारे में आप लोग नीचे कमंड करके मुझे ये बताओ कि इस फोन का आप सभी को डिजाइन कैसा लगा अच्छा लगा, खराब लगा, मतलब की ठीक था के लगा वैसे दोस्तों मैं बात करूँ डिजाइन के बारे में तो देखिए मोटो रोला का जो मोटो जी 52 है, 62 है लेकिन इस बार हम सभी को डिजाइन में अंतर देखने को मिलता है इसी मोटो जी 72 में तो आए दोस्तों अब मैं बात कर लेता हूँ डिस्प्ले के बारे में इस फोन में हम सभी को देखने को मिलता है 6.55 इंच का Full HD Plus P OLED 120 Hz का 10-bit वाला डिस्प्ले मतलब कि हाँ 19,000 रुपे में आप सभी को इस फोन में मिलने वाला है एमुलेट के साथ 120 Hz के साथ 10-bit और इसमें हम सभी को 13 सा निर्स का भी brightness अभिलेवल मिलता है मतलब कि दोस्तों आप लोग अपना फोन को धूप वगेरा में यूज करते हो तो आप सभी को कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है तो दोस्तों डेफिनेटले इस फोन में हम सभी को डिस्प्ले काफी बेटर मिलता है वही मैं सेल्फी कैमरा के बारे में बात करूँ तो मोटो जी 72 आता है 16 मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा के साथ वहीं दोस्तों मैं रियर कैमरा के बारे में बात करूँ तो इसका बैक सैड में हम सभी को तीरपल दियर कैमरा सिट अप देखने को मिलता है primary camera 108 megapixel का दूसरा 8 megapixel का wide angle camera तीसरा वही बेकार camera 2 megapixel का भाई ये 2 megapixel camera को हाटा क्यों नहीं देते हो तुम लोग खैर इसमें हम सब भी को selfie camera या फिर rear camera भी अच्छा मिलता है वहीं तो समय बैटरी के बारे में बात कर रहे हूँ तो Moto G72 आता है 5000 mAh बैटरी के साथ plus 33 watt का fast charging भी हम सब भी को मिलता है और दोस्तों जैसे कि मैंने आप सब भी को बताए कि इस phone का weight निकल के आता है मातर 170 gram इसके बावजूद भी इस phone में हम सब भी को 5000 mAh का big battery मिलता है जो कि दोस्तों ये काफी अच्छी चीज है वहीं दोस्तों मैं प्रोसेसर के बारे में बात करूँ तो इस phone में हम सब भी को दिया गया है MediaTaker G99 4G वाला प्रोसेसर 19,000 रुपे में हम सब भी को दिया गया है 4G वाला प्रोसेसर वहीं दोस्तों मैं इसका अंतुतू स्कूर के बारे में बात करूँ तो इस processor का Antutu score निकल के आता है 3,70,000 के भी उपर क्या आप सभी को 19,000 रुपे में एक 4G phone अभी के जवाने में buy करना चाहिए या फिर buy नहीं करना चाहिए देखो आप सभी को यहाँ पर एक या फिर दो साल के बाद phone को अपग्रेड करना है तो मेरे विचार से आप सभी को इस phone को definitely buy करना चाहिए इस phone में हम सभी को ठीक ठाक processor भी मिलता है लेकिन दोस्तों आप लोग यहाँ पर यह बात जरूर ध्यान में रखना क्योंकि दोस्तों इस price में हम सभी को बहुत ही तगड़ा तगड़ा processor मिलता है जैसे कि Snapdragon का 7780G वाला processor या फिर MediaTek का ही 920 वाला processor तो definitely MediaTek G99 processor से बेटर निकल के आता है 77080G वाला processor या फिर MediaTek का 920 वाला processor तो देखिए अगर आपको एक या दो साल phone को यूज करना है तो आप लोग मेरे विज़ाद से इस phone को buy कर सकते हो लेकिन अगर ये phone आप सभी को exchange में 16,000 रुपे में मिलता है तो मेरे विज़ाद से आप सभी को इस phone को buy कर लेना चाहिए अगर आपको phone को 6 माईना, 1 साल, 1.5 साल यूज करना है तो phone में आप सभी को processor के अलावा कोई भी कमी नहीं मिलने वाली है इस phone में हम सभी को processor भी बढ़िया मिलता है लेकिन ये 5G के साथ नहीं आता है तो आप लोग आपर ये बात जरूर ध्यान में रखना और दोस्तों देखिए Motorola जो है जेनरली इस price में हम सभी को in display fingerprint sensor 12 plus stock android के साथ आता है ये phone मतलब कि दोस्तों एक बात clear है अगर आप लोग इस phone को buy करते हो तो इस phone में आप सभी को कोई भी ads नहीं मिलने वाला है या फिर कोई भी fall to app आप सभी को नहीं मिलने वाला है लेकिन दोस्तों ये जो phone है hybrid SIM slot के साथ आता है तो दोस्तों अब मैं बात कर लेता हूँ क्या आप सभी को इस phone को buy करना चाहिए या फिर buy नहीं करना चाहिए देखिए फिर वही बात आता है इसमें वही एक big problem मिलता है Mediatek G99 processor अच्छा है कोई doubt नहीं है लेकिन 16,000 रुपे में ये based है लेकिन 19,000 रुपे में हम सभी को इसमें मिलता है 4G processor अगर आप सभी को 6 माईना एक साल phone को use करना है तो मेरे विचासे आप लोग आपर इस phone को definitely buy कर सकते हो क्योंकि processor के अलाबा हम सभी को इस phone में कोई भी कम ही नहीं मिलती है ये phone lightweight के साथ आता है प्लस दोस्तो इसमें हम सभी को 10 bit के साथ P OLED 120 Hz का display मिलता है जो कि दोस्तो ये काफी better है इस camera अच्छा, battery अच्छा, fast charging अच्छा तो मेरे विचासे आप लोग definitely इस phone को buy कर सकते हो लेकिन फुआ ही बात आता है मैं बार बार एक ही बात बोल दा हूँ जिसको भी 5G phone buy करना है तो मेरे विचासे इस phone को आप लोग मत buy करना तो दोस्तो फिलाल आज किस वीडियो में बसेत नहीं था अगर वीडियो चला और वीडियो को like करना इस channel को subscribe करना और हाँ इस वीडियो को share करना ना बोला तब तक लिए आज किस वीडियो में बसेत नहीं था तब तक लिए जय हिंद बंदे मातरम जय भारत